नमस्कार, HDV News देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। एक बार फिर से आप सभी का बड़ी बहस में स्वागत है। और आज चर्चा होगी मनीष कश्यप के वकील AP Singh की। आखिर क्या बयान दे दिया उन्होंने और क्यों आखिर लोग उनकी चर्चा कर रहे हैं। अजय जी, बहुत स्वागत सबसे पहले डिबेट में आपका। और देखिए सर, AP Singh कह रहे हैं कि मैं खुद मनीष कश्यप की गलती को मान रहा हूं, पत्रकारिता और राजनीति को उसने मिक्स कर दिया। और दूसरी बात जो उन्होंने बयान गलत दिया है वो ये है कि मैं बिहार सरकार गिरा दूंगा, तेजस्वी के खिलाफ उन्होंने बयान दिया। सर, एक वकील होने के नाते आप इस बयानों को जो खुद उनका केस देख रहे हैं, क्या मानते हैं?
देखिए, AP Singh जी की जहाँ तक बात है तो AP Singh जी देश के बहुत अच्छे वकील, और बल्कि आप ये भी मानिए कि शांति भूषण जिस तरह के वकील थे वो प्रोफेशनल नहीं थे।
हाँ, हम्म,
उन्होंने इंदिरा गांधी को आ, सत्ता से नीचे उतार दिया था।
जी।
तो और उस समय इंदिरा गांधी जब डिक्टेटर थी, उन्हीं की लाइन में AP Singh जी भी हैं,
जी, हम्म,
इसमें कोई शक नहीं। उनका मिशन है पत्रकारिता, अभी भी प्रोफेशन नहीं है।
जी,
उनकी एक एज हो गई है और वो जो कह रहे हैं उन्होंने कहा है, मगर उन्होंने बहुत पॉजिटिव बात भी बोली है, ये निगेटिव उसने नहीं बोली।
हाँ,
चूँकि बड़े हैं, उन्होंने ये एक प्रकार से ऑफ द रिकॉर्ड कोर्ट से हटके बोला है कि 24 घंटे के अंदर सरकार गिरा देंगे, ये इस तरह का बयान उन्हें नहीं कहना चाहिए।
हम्म, जी,
दूसरा बयान जो उन्होंने दिया, तेजस्वी को मुख्यमंत्री नहीं बनने दूंगा।
जी,
आपको बताना रियल पोजीशन ये है कि AP Singh जी जो कहा वहाँ पे पॉजिटिव बोले एनएसए के लिए, उन्होंने एनएसए इनके हटाने के लिए वो प्रतिबद्ध हैं।
हम्म,
कुछ ऐसा भी रहा कि सिद्धार्थ दवे भी उस केस में आ गए, वो उस समय थोड़ा अच्छा बढ़ गए और सिद्धार्थ दवे कुछ लीड करने लगे।
जी, हम्म,
AP Singh जी को हल्का सा ये भी एहसास हुआ, हालांकि AP Singh इतनी छोटी मानसिकता के नहीं है।
हाँ,
इसके अलावा क्या है कि उन्होंने जो कहा है, इनके मनीष कश्यप के साथ एक बहुत के विरोध में एक बहुत बड़ा गैंग लगा है।
हम्म,
उस गैंग में जो लोग हैं वो कई अपराधी हैं, कई सजा याफ्ता हैं, कई चारा घोटाले में दोषी करार लालू यादव बनारस में जो होटल में बड़ी आपत्तिजनक स्थिति में हटाए गए, उनका लड़का तेजस्वी यादव, तमाम लोग हैं।
जी, जी,
उनके लिए मनीष कश्यप के अगेंस्ट में टोटल कम्युनिस्ट पार्टी लगी हुई है, तमाम दल लगे, जनता दल लगे हुए हैं।
ठीक है, ठीक है, हम्म,
और उसके अलावा जो है उसमें मनीष कश्यप के उसमें सोनिया गांधी, राहुल प्रियंका, इन्होंने देश के सबसे महंगे और अच्छे वकील को लगाया, कपिल सिब्बल।
हम्म,
इसके अलावा लगभग पूरे देश के 50 बहुत टॉप एडवोकेट जो ब्यूरोक्रेट्स के साथ मिल करके मनीष कश्यप के साथ लगे, पूरा पूरा एक गैंग लगा हुआ लॉबी।
हम्म, जी, मतलब एक लॉबी लगी हुई है मनीष कश्यप के विरोध में।
वो मौके का फायदा उठा रहे हैं, मनीष कश्यप को बदनाम करना चाह रहे हैं।
हम्म,
ये जो इंटरव्यू भी है ये एक बड़े कॉन्स्पिरेसी के तहत किया गया है और उसमें मीडिया का कुछ समाचार पत्रों ने जानबूझ करके खुराफात की है।
ठीक है, जी,
अभी जब वो बयान चल रहा था, जब चंद्रचूड़ साहब जी के पहले इसके अप्रैल के, के जो फर्स्ट वीक में हुआ है, अभी 21 तारीख को, उसके पहले क्या किया, जानबूझ के समाचार पत्रों में दिया कि कोर्ट डिले कर रही है ताकि मनीष के समर्थक कोर्ट के अगेंस्ट में बोल दें।
हम्म।
मगर हिंदुस्तान में मनीष का कोई भी समर्थक विचलित नहीं हो। उसने यही कहा हमें जुडिशरी पर विश्वास है, ऑनरेबल मिस्टर जस्टिस हमारे आराध्य हैं, और उन्होंने बड़ा अच्छा वो भी दिया डिसीजन।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो है क्या, एक योजनाबद्ध तरीके से Manish Kashyap को डैमेज किया जा रहा। वो भी आपको बताने थोड़ा सा उन्होंने जो बोला है, चूँकि AP Singh जी बोल देते हैं, मगर आपको मतलाना है कि इसका लोग राजनीतिक फ़ायदा उठा रहे हैं, टोटल विपक्ष, और ये न्यूज़ हाईलाइट की जा रही चूँकि तारीख है आज, और उसके पहले किसी तरह से उनको डैमेज करें और एडवोकेट उनके उनसे अगेंस्ट में हो जाए।
हम्म।
इसके पहले कुछ उनका पक्षधर मीडिया, कुछ तथाकथित मीडिया, कुछ बड़े-बड़े मुख्यमंत्री यहाँ से तमिलनाडु तक उसके खिलाफ लगे हुए हैं। इन लोगों ने इसके पहले जुडिशरी के अगेंस्ट कराने की कोशिश की, अब ये चक्कर है कि उन पे दूसरा जिस तरह से ते उन्होंने AP Singh जी ने लालू का उसका तेजस्वी का फेवर किया है, एक प्रकार से इनडायरेक्ट वे पे फेवर लगता है।
जी बिल्कुल।
तो आपको बताना है चूँकि पूरे नेशनल लेवल पे एक दबाव पड़ रहा है लोगों पे, और वो लॉबी बहुत सक्सेस है।
हम्म।
हकीकत है मनीष के साथ आम पब्लिक है, जनता है, मगर यूनाइट नहीं है। बड़े-बड़े वकील नहीं, इवन BJP वाले भी को भी लोग ये कहते हैं कि BJP समर्थक, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
ऐसा नहीं है। जी।
हाँ, अब आपको बताना, उन्होंने एक बात और बोली कि उसमें राजनीति और पत्रकारिता को मिश्रित कर दिया मनीष ने।
हम्म। जी बिल्कुल।
राजनीति में तो कई जगहों पर समझौता करना पड़ता है, पत्रकार जो है वो निष्पक्ष होता है, ये उन्होंने कहा।
हाँ। निष्पक्ष होते हैं। जी जी।
तो उसमें मैं आपको बता दूं है क्या कि AP Singh जी के पास काफ़ी बड़े-बड़े एडवोकेट जो प्रायोजित होके भेजे गए कई लोग।
मैं वही आपसे पूछने वाली थी कि क्या दबाव पड़ रहा है AP Singh पर?
हाँ हाँ, AP Singh पे इनडायरेक्ट पे दबाव नहीं, जैसे उनके दोस्ती में चलेगा कोई अपोजिट भी एडवोकेट चल उनका अरे हाँ भाई आओ बताइए,
क्योंकि आपने देखा होगा अजय जी कि कपिल सिब्बल भी ये कह चुके हैं कि राजनेता है एक, पत्रकार तो है ही नहीं। क्या लगता है ये पोर्ट्रे किया जा रहा है?
तो उनके ब्रेन वॉश करने की कोशिश की, मगर AP Singh का ब्रेन वॉश करने की भी हिम्मत किसी भी एडवोकेट या किसी भी मुख्यमंत्री में नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
मगर थोड़ा सा इफेक्ट या उन्होंने बात सुनी, चूँकि AP Singh की हर एक की बात सुनते हैं और वैसा, तो ये उन्होंने उन्हीं लोगों की बातचीत के बाद ये बात कह दी।
हम्म ठीक है।
अब आपको बताना है कि हकीकत है कि मनीष ने पत्रकारिता के धर्म को निभाया, और ये निभाया।
हम्म।
पत्रकारिता का धर्म है किसी को बगैर पक्षपात किए निष्पक्ष होकर के खबर दिखलाना, और चाहे जितना बड़ा भ्रष्टाचार हो, चाहे जितनी बड़ी शख्सियत हो, अगर वो गलत है तो दिखाओ।
ठीक है।
हमारा काम है आईना और आईना दिखाना। अब किसी को अगर अपने आईने में अपना चेहरा बुरा लगे तो वो हट जाए चेहरे से, आईने के सामने।
हम्म हम्म हम्म
तो Manish Kashyap ने समाज सेवा, Manish Kashyap को मैं तब से जानता हूँ जब ये पुणे में वहाँ पर वो फूले फूले कॉलेज में इंजीनियरिंग कर रहा था, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग, तब मुझे एक लेक्चर देने का भी वहाँ मिला था।
हम्म।
तब भी Manish Kashyap ने हम लोगों के बीच में कहा था कि पीर पर्वत से पिघलनी चाहिए, हिमालय से गंगा निकलनी चाहिए।
हम्म।
तो हम लोगों ने उस समय बड़ा डिस्करेज किया था मनीष को कि तुम एक टीचर वो हो, एक मैकेनिकल इंजीनियरिंग के तुम वो करो, सिविल इंजीनियरिंग का, और इसका शायद फर्स्ट ईयर था और फर्स्ट ईयर में शायद फर्स्ट सेमेस्टर था, तब भी ये बोलने में बहुत तेज़ था।
ठीक है। हम्म। जी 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 जी। हम्म।
उस समय मुझको याद है कि पुणे के एक एसीपी को अगले ने बहुत वो किया था कि वहाँ पे एक बच्ची से छेड़छाड़ हुई हो गई हो गई तो पुलिस ने माफ़ी मांगी थी एसीपी ने आके।
हम्म। हम्म।
तो Manish Kashyap शुरू से जज्बाती था, मुझे याद है लार्सन एंड टुब्रो में इसकी नौकरी लग गई थी, लग रही, मगर छोड़ दिया था।
हम्म। ठीक है।
ये सिर्फ इसलिए आया मनीष कि ये भ्रष्टाचार के खिलाफ, हर एक के खिलाफ अगले ने लिखा है।
हम्म। जी।
वहाँ जम्मू कश्मीर में गया, वहाँ पर उसने, और किसी भी आप समझ लीजिए उसने लिखा है निष्पक्ष, यही से उसने पत्रकारिता धर्म निभाया है।
ठीक है।
और AP Singh जी को भी ये मालूम होना चाहिए कि वास्तव में वो पत्रकार था, पत्रकार है और पत्रकार रहेगा उच्च कोटि का।
हम्म।
जो उसने न्यूज़ डाली, कई चैनलों, कई समाचार पत्रों ने डाली।
अच्छा।
सिर्फ उसने एक गलती कर दी कि लालू के लड़के के, के सामने चूंकि दोषी था, उधर उंगली कर दी।
अच्छा, ठीक है। मेरा आपसे दूसरा सवाल होगा अजय जी, देखिए कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं वक्त ज्यादा कोर्ट ले रही है Manish Kashyap मामले में, और अब समर्थक को इंतजार है उनकी रिहाई का, और कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं एक पत्रकार को कुचलने की कोशिश है और इससे कई ऐसे पत्रकार हैं जिनका मनोबल नीचे होगा। अब ये मुझे बताइए कि क्या लगता है इस पूरी प्रक्रिया में और कितना अधिक वक्त लग सकता है और कोर्ट की क्या भागीदारी इसमें तय होती है?
देखिए, सब कुछ गलत चीज़ों का उनको अगर कोई उनके उसको अंकुश लगा सकता है तो जुडिशरी।
ठीक है।
लोकतंत्र के चार खंभे हैं।
हाँ।
नंबर फर्स्ट में है जुडिशरी, नंबर फर्स्ट में जुडिशरी, नंबर सेकंड में है जर्नलिज्म, नंबर थर्ड में है कार्यपालिका और नंबर चार में है विधायिका।
जुडिशरी, यस। हम्म। हम्म। हम्म।
नंबर चार में इसमें जो सबसे भ्रष्ट है वो नंबर चार की विधायिका, और जो सबसे सुपर है वो है नंबर फर्स्ट की जुडिशरी, जहाँ पे हम लोगों को सजदा करना अनिवार्य है।
हम्म। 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 बिल्कुल।
जो विधायिका है वो कतई भी जुडिशरी पे सजदा नहीं करती, कोई भी डिसीजन आता उसको पलट देता, जबकि सर्वोपरि जुडिशरी। और जुडिशरी आप समझ लीजिए जिसको गॉड कहते हैं, वास्तव में जब तक जुडिशरी जिंदा है हिंदुस्तान जिंदा रहेगा, भारत जिंदा रहेगा, भारत में डेमोक्रेसी।
इनके बयान से फर्क पड़ने वाला है सर, क्या लगता है?
इनके बयान से ये जो बयान है ये मीडिया के कुछ छद्म लोगों ने जानबूझ करके इस तरह से इसके पहले और बाद का कट कर दिया गया, बीच का बयान ले लिया गया, ये है हकीकत।
हाँ। ठीक है। हम्म। ठीक है।
और उसमें कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। हमारी जुडिशरी इतनी स्ट्रांग है और निश्चित तौर पे जुडिशरी आज नहीं तो कल, चूँकि जुडिशरी सच जानती है, जुडिशरी सच निकाल लेती है, तो निश्चित तौर पे न्याय मिलेगा और Manish Kashyap छूटेगा और AP Singh भी खुश होंगे और AP Singh के पास आ करके Manish Kashyap निश्चित तौर पे उनको माल्यार्पण करेगा, पैर छुएगा, उनसे आशीर्वाद लेगा।
ठीक है। हम्म। ठीक है।
उन्होंने सिंह साहब ने एक बात कही है कि ककड़ी चोरी में कटारी से नहीं करना चाहिए, मतलब ककड़ी कक, ककड़ी चोर को कटारी से काटना नहीं चाहिए।
जी जी। काटना नहीं चाहिए जी।
बड़ी अच्छी बात कही, कितनी बड़ी बात उन्होंने कह दी। ये तमाचा है बिहार की सरकार को, तमिलनाडु की सरकार को और राबड़ी देवी को, राबड़ी देवी के हस्बैंड को और मीसा भारती को और तेजस्वी को। उन्होंने बहुत स्पष्ट रूप से कह दिया। दूसरा, ये हमेशा बिहार के लिए लड़ा हुआ है, बिहार का असली जननायक है। सेकंड जयप्रकाश नारायण है और सेकंड ये वो है, सेकंड जो वहाँ के वो शायर थे वो है, आप समझ लीजिए।
हम्म। ठीक है।
और Manish Kashyap की नीयत खराब नहीं थी कतई भी, ना ही तेजस्वी के खिलाफ थी, ना ही राहुल के, ना ही इनके खिलाफ थी, लालू के, ना ही नीतीश के।
जी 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 जी।
वो वहाँ पे जो भ्रष्टाचार था उसके खिलाफ उस वो कर रहा था, सिस्टम के अगेंस्ट में।
ठीक है, तो देखिए यहाँ पर कहीं ना कहीं ये मानना होगा और ये समर्थक जो है उनके लगातार इंतजार कर रहे हैं आखिर कब रिहाई होगी, कब एनएसए हटेगा। ऐसे में अजय जी बहुत शुक्रिया डिबेट से जुड़ने के लिए। और देखिए देखने वाली बात होगी सर कि वकील के बयान के बाद समर्थक पर इसका क्या गहरा असर पड़ता है। और ऐसे में हमारा पल पल का अपडेट हम आपको देंगे Manish Kashyap के साथ आगे न्यायपालिका और क्या सुनवाई करती है। बहुत शुक्रिया, जो भी आपकी राय हो आप कमेंट में बताइए। HDV News से जुड़ने के लिए धन्यवाद।